नमस्कार, मैं हूं आपके साथ इश्तियाक अहमद और आप देख रहे हैं Aaryaa News. स्वागत है आपका राजस्थान के बुलेटिन में। रुक करेंगे राजस्थान की तमाम खबरों की तरफ, लेकिन उससे पहले आपको बता दें, राष्ट्र के नाम संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री Narendra Modi ने गुरु पर्व और कार्तिक पूर्णिमा के खास अवसर पर विवादित तीनों नए कृषि कानूनों को वापस लेने का ऐलान कर दिया है। और प्रधानमंत्री ने कहा कि मैं आज देशवासियों से माफी मांगना चाहता हूं और ये कहना चाहता हूं कि हमारी तपस्या में कोई कमी रह गई होगी। और उन्होंने कहा कि कुछ किसान भाइयों को वो समझा नहीं पाए और आज गुरु न... वहीं आपको बता दें ग्राफिक्स प्लेट्स के जरिए कि पीएम modi ने क्या दस नई बड़ी बातें कही हैं। वहीं आपको बता दें, सबसे पहले पीएम modi ने कहा देशवासियों से क्षमा मांगना चाहता हूं। और वहीं उन्होंने आगे कहा कि हमने तीनों कृषि कानूनों को रद्द करने का फैसला किया है। और इसके अलावा किसान साथियों से आग्रह भी किया, अब आप अपने घर और खेतों में वापस लौट जाएं और यह समय किसी को भी दोष देने का नहीं है। ये पीएम modi की बड़ी बात है। और अपने सार्वजनिक जीवन में किसानों की परेशानी को उन्होंने करीब से देखा है और संसद सत्र में ही इसे प्रस्ताव पारित किया जाएगा। हमने कृषि विकास को सर्वोच्च प्राथमिकता दी है और किसानों को आसानी से मुआवजा मिले, इसके लिए पुराने नियम बदले गए और ये समय किसी को भी दोष देने का नहीं है। और वहीं आपको बता दें कि ग्राफिक्स के जरिए पीएम modi की ये बड़ी बातें थी जो हमने आपको बताया। सरकार ने रिकॉर्ड स्तर पर किसानों से खरीद की है और देशवासियों से उन्होंने माफी भी मांगी है। इसके साथ उन्होंने नए कृषि कानूनों को रद्द करने का फैसला किया। किसान साथियों से उन्होंने आग्रह भी किया और घर वापस लौटने की बात कही और ये समय किसी को दोष देने का नहीं है। और वहीं अपने संसद सत्र में संवैधानिक प्रक्रिया जल्द शुरू हो जाएगी और हमने विकास को सर्वोच्च प्राथमिकता दी है और किसानों को आसानी से मुआवजा मिले, इसके लिए पुराने नियम भी बदले हैं। पीएम modi ने अपने संबोधन में सारी बातें कही हैं और ये समय किसी को भी दोष देने का नहीं है और सरकार ने रिकॉर्ड स्तर पर किसानों से खरीद की है। ये सब पीएम modi ने आज राष्ट्र के संदेश में कहा है और देशवासियों से उन्होंने माफी मांगते हुए नए कृषि कानूनों को रद्द करने का फैसला किया। और इसके अलावा आपको बता दें कि पीएम modi ने कहा कि किसान साथियों से आग्रह है कि अब आप अपने खेतों और घरों में वापस लौट जाएं। और वहीं आपको बता और वहीं आपको बता दें कि नए कृषि कानूनों के विरोध में किसान एक साल से करीब दिल्ली की बॉर्डरों पर और अलग-अलग बॉर्डरों पर इस नए कृषि कानूनों का आंदोलन कर रहे थे। इसके बाद अब किसानों में इस फैसले के बाद किसान संगठनों ने भी इसका स्वागत किया और किसानों में जश्न का माहौल बना हुआ है और लगातार किसान नए कृषि कानूनों को लेकर विरोध कर रहे थे। इसके बाद अब पीएम modi ने आज ऐलान कर दिया है।
अब वहीं अब रुख करेंगे राजस्थान की तमाम खबरों की तरफ। दो दिन पहले शिक्षकों को तबादले के लिए पैसे देने पर मजबूर होने और करप्शन को लेकर दिए बयान पर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने अब यूटर्न लेते हुए सफाई भी दी है। और गहलोत ने दौसा में मीडिया से बातचीत में कहा कि करप्शन की बात मैंने शुरू की, जो पकड़े जा रहे हैं वो खाली शिक्षा विभाग के ही नहीं है और खाली टीचर की बात नहीं थी, वो बात थी कि हर डिपार्टमेंट में करप्शन ही होता ही है और सरकार की मंशा है कि उसे रोका जाए और इसलिए खाली शिक्षा विभाग की ही बात नहीं। गहलोत ने कहा, मैंने कहा था कि टीचर भी तबादलों के लिए उतना ही तकलीफ पाते हैं और पैसे देकर ट्रांसफर पोस्टिंग की नौबत क्यों आए जब ट्रांसफर की पॉलिसी ही बन जाए और इससे सबको पता रहेगा कि उसका नंबर कब आएगा और इससे टीचर तबादले के लिए ना पैसा देगा ना करप्शन होगा। और उन्होंने कहा कि अभी तो जो पकड़े जा रहे हैं वो दूसरे विभागों के हैं और मेरे पास गृह विभाग है, इसमें कई लोग पकड़े गए और शिक्षा विभाग के लिए ये कहा दिया तो उसे गलत तरीके से समझा गया। और वहीं इतना ही नहीं, अच्छे काम कर रही है और हिंदुस्तान में सबसे अच्छा काम एसीबी कर रही है और बड़े-बड़े अफसर पकड़े गए, कलेक्टर एसपी भी पकड़े गए और सस्पेंड तक हुए और ऐसा राजस्थान में ही मिलेगा। और सीएम अशोक गहलोत ने मंगलवार को जयपुर के बिरला ऑडिटोरियम में शिक्षक सम्मान समारोह में कहा था कि हम सुनते हैं कि तबादले के लिए कई बार पैसे खिलाने पड़ते हैं और पता नहीं, आप बताइए सही है या नहीं, मुझे नहीं मालूम। और गहलोत ने समारोह में मौजूद शिक्षकों से पूछा था क्या ये बात सही है और पैसे देने पड़ते हैं क्या? फिर आवाज आई हाँ और देने पड़ते हैं। और गहलोत बोले थे कि कमाल है और ये बहुत ही दुखदाई बात है कि टीचर्स पैसे देकर ट्रांसफर करवाने को लालियत रहे और कोई पॉलिसी बन जाए, सबको मालूम रहे कि उसका तबादला कब होना है और तब फिर ना पैसे चलेंगे ना एमएलए के पास जाना पड़ेगा। और शिक्षा विभाग में पैसे लेकर ट्रांसफर होने के गहलोत के बयान के बाद अब विवाद हो गया था।